हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इन्फॉर्मेशन। Recruitment आ रही है दोस्तों ECIL की तरफ से, Electronics Corporation Of India Limited की तरफ से Recruitment notification जो है वो निकाला गया है। Government of India department of atomic energy के अंडर ये Recruitment आती है। आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। साढ़े छः सौ वैकेंसीज है जिसके लिए जो है आवेदन मांगे गए हैं और आप इंडिया की हर एक स्टेट, हर एक सिटी से आवेदन कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी देने की ज़रूरत नहीं है और यहाँ पे सिलेक्शन भी डायरेक्ट होने वाला है, किसी तरह का इंटरव्यू या एग्ज़ाम आपका नहीं लिया जाएगा। सिलेक्शन होने पे तेईस हज़ार आपको सैलरी मिल जाएगी। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन-कौन कर सकता है, डिटेल में सारी जानकारी दूंगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। तो डिटेल में जानकारी के लिए हमें चलना होगा नोटिफिकेशन की तरफ, लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स बता देता हूँ कि छः दो से आवेदन शुरू हैं और पंद्रह फरवरी तक चलेंगे और इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है। अगर आप पंद्रह तारीख तक जो है वो वेट करते हैं तो हो सकता है पंद्रह तारीख को लिंक काम ना करे। इससे अच्छा यही है कि आप पंद्रह तारीख से पहले पहले ही इसके लिए आवेदन कर लीजिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। तो उसके लिए चलना होगा हमें नोटिफिकेशन की तरफ। तो नोटिफिकेशन में दोस्तों सबसे पहले बता देता हूँ कि वैकेंसीज साढ़े छः सौ है, छः सौ पचास वैकेंसीज है और ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी। अभी बात करें कैटेगरी की तो टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव वैकेंसीज है, अनरिजर्व्ड के लिए थर्टी टू है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए one sixty seven, O B C one zero eight, S C के लिए और फोर्टी एट एस टी के लिए वैकेंसीज है। तो अपनी कैटेगरी में देख के फिर आवेदन करिएगा। वेस्ट बंगाल और असम में दोस्तों भी जो है वो चुनाव होने वाले, इलेक्शंस होने वाले, उसी के अकॉर्डिंग ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो है वो भर्तियां हो रही हैं, जिसमें कि ceiling, distribution, polling commission activist और ई वी एम वगैरह में जो है आपका काम रहने वाला है। अलग अलग जगह पे जो है वो असम और वेस्ट बंगाल के ही आपकी लोकेशन रहेगी। अभी दोस्तों यहाँ पे जो है वो सिक्स मंथ का ये कॉन्ट्रैक्ट रहेगा और टी ए डी ए भी आपको तेईस हज़ार की सैलरी के साथ मिलेगा। तेईस हज़ार सैलरी, उसके साथ टी ए डी ए मिलेगा। अभी यहाँ पे दोस्तों एक साल का मिनिमम एक्सपीरियंस जो है वो मांगा गया है, लेकिन अगर आपने अप्रेंटिसशिप करी हुई है, ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिस हैं आप, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो है वो एक साल का एक्सपीरियंस वाले लोग आवेदन कर सकते हैं, जिन लोगों ने अप्रेंटिसशिप करी हुई है वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी लोगों की ये सोच होती है कि अप्रेंटिसशिप का कोई फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन अभी आपको फ़ायदा दिख रहा होगा कि यहाँ पे डायरेक्ट सिलेक्शन हो रहा है और यहाँ पे जो है एक तरह से आपका जो कंपटीशन है वो कम हो गया है। जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस होगा या जिन लोगों के पास जो है वो अप्रेंटिसशिप होगी वही लोग आवेदन कर पाएंगे और साढ़े छः सौ वैकेंसीज है तो उनकी बात बन सकती है। इसलिए बोलता हूँ कि अगर आप फ्रेशर हैं, अपने कैरियर की शुरुआत कर रहे हैं तो अप्रेंटिसशिप आप कर सकते हैं, बढ़िया ऑप्शन होता है। हाँ, अगर आपको उसके जो है वो अलावा जॉब मिल जाती है कहीं अच्छी तो वो और ज़्यादा अच्छी बात है। यानी कि एक्सपीरियंस या अप्रेंटिसशिप दोनों में से एक चीज़ बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने कैरियर में आगे ग्रोथ चाहते हैं तो। तो यहाँ पे दोस्तों जो है वो फर्स्ट क्लास इंजीनियरिंग डिग्री अगर आपने करी हुई है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन में, उसके अलावा मैकेनिकल में, कंप्यूटर साइंस में, IT में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों ये जो है वो सिक्स मंथ के कॉन्ट्रैक्ट पे रहेगा, लेकिन इसको आगे बढ़ाया भी जा सकता है। उसके अलावा दोस्तों मेथड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो बी बी टेक में आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन करें और आपके पास एक्सपीरियंस कितना है, उसी के अकॉर्डिंग ये जो है वो मेरिट लिस्ट निकालेंगे और आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएंगे। यानी कि एग्जामिनेशन नहीं होगा, ना ही आपका किसी तरह का इंटरव्यू लिया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, उसी के अकॉर्डिंग जो है वो सिलेक्शन आपका हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों आगे बढ़े तो अप्लाई करने के लिए आपको टाइमिंग बता दी गई है। लिंक मैंने शुरुआत में जो बताया उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहीं पे जाके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। और यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़े तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट जो डेट्स हैं वो बताई गई हैं। तो सिलेक्शन भी आपका जल्दी होने वाला, सात दिन के अंदर आपको ज्वाइनिंग करना पड़ेगा अगर आपका सिलेक्शन होता है तो। यहाँ पे दोस्तों बात करें कॉल लेटर डाउनलोड करने की डॉक्यूमेंट जो है वो वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पे दोस्तों जो है वो बीस दो को आपको जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा और पच्चीस दो से सत्ताईस दो के बीच में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जाना पड़ सकता है अगर आपका सिलेक्शन होता है तो। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है, आपने जो है वो अप्रेंटिसशिप कर रखी है, तो आप ज़रूर इसमें अप्लाई करिएगा। अप्लाई करने की कोई भी फीस नहीं है, सिलेक्शन होता है तो डायरेक्ट होगा, आपको डायरेक्ट जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और तेईस हज़ार सैलरी के साथ टी ए डी आपको जो है वो दिया जाएगा अगर आपका सिलेक्शन होता है तो। सिक्स मंथ के कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ये बढ़िया रिक्रूटमेंट आ रही है Electronics Corporation Of India Limited की तरफ से। तो यही दोस्तों लिखा गया उनकी नोटिफिकेशन में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।